मैं इंद्रेश कुमार कपूपरा आप सभी दर्शकों का बिरमा करियर एकेडमी में हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। प्रतियोगी परीक्षाओं का दौर चल रहा है, मैं जानता हूँ, और सभी विद्यार्थी अपने हिसाब से तैयारी कर रहे हैं, ऑफलाइन हैं, ऑनलाइन हैं। आज जो वीडियो लेके आया हूँ वो वीडियो राजस्थान के विशेषकर उन विद्यार्थियों के लिए है जो इसमें रीट की तैयारी में लगे हुए हैं। बहुत सारी वैकेंसी आई हुई है, लेकिन यहाँ पे एक बात और बताना चाहूँगा कि जहाँ रीट के अंदर बहुविकल्पात्मक प्रश्न आते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आते हैं, तो बाकी परीक्षाएँ जैसे कि आईएएस की प्री एग्ज़ाम है, आरएस की प्री एग्ज़ाम है, आरआरबी है, या अन्य स्टेट की जो परीक्षा है, यूपी, हरियाणा, एमपी वगैरह, उन सभी परीक्षाओं में भारतीय संविधान से जो प्रश्न आते हैं सभी सेम होते हैं। मेरा वीडियो रीट के सभी विद्यार्थियों के लिए उतना ही फायदेमंद है जितना बाकी परीक्षा के विद्यार्थी इस वीडियो से फ़ायदा उठाएंगे। हम जानते हैं कि भारतीय संविधान एक है और इसमें दी गई सभी धाराएं, सभी बातें पूरे देश में समान रूप से लागू होते हैं। और मेरे वीडियोज़ में जो बातें मैं आपके सामने शेयर करूंगा वो बहुत सारी ऐसी बातें होंगी जो आपकी परीक्षा में लगभग पूछी जाती है। तो उम्मीद करता हूँ आप मेरी बात समझ गए होंगे और ज़्यादा समय आपका नहीं लूँगा। चलिए डायरेक्ट टॉपिक पे आते हैं। आज का टॉपिक है उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति से मैंने देखा है राजस्थान में रीट की परीक्षा में, और इसके अलावा राजस्थान के आरएएस या एसआई, पटवारी, बहुत सारे प्रश्न इसमें आ चुके हैं। मैं उन सभी मेन मेन टॉपिक्स को आपके सामने डिस्कस करूंगा उपराष्ट्रपति से जुड़े हुए, जो अक्सर विशेषकर रीट की परीक्षा में पूछे जाते हैं। रीट के साथ साथ वो अन्य राज्यों की परीक्षाओं में भी पूछे जाते हैं। भारतीय संविधान का एक अनुच्छेद है तिरसठ, जिसमें जिसमें भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा, यह वर्णित किया गया है। अर्थात उपराष्ट्रपति के विषय में सबसे पहली बात जो लिखी गई है वो अनुच्छेद तिरसठ में हम पढ़ते हैं। अनुच्छेद तिरसठ से लेकर सत्तर तक जो भी अनुच्छेद हैं उन सभी अनुच्छेदों में उपराष्ट्रपति के विषय में डिटेल में बात बताई गई है। अब सबसे पहले हम उपराष्ट्रपति के विषय में जब बात करते हैं तो हमें यह पता होना चाहिए कि यह पद कहाँ से लिया गया है। तो उपराष्ट्रपति का पद अमेरिका के संविधान से लिया गया है, यह बात आपको नोट करनी है। आप जानते हैं हमारे देश के संविधान में संविधान में बहुत सारी बातें विदेशी संविधानों से ली गई है। लगभग जब हमारे देश के संविधान निर्माता संविधान सभा जब संविधान बना रही थी तो साठ देशों का संविधान पढ़ा गया था और उनमें बहुत सारी बातें उनसे ली गई हैं। इसी क्रम में उपराष्ट्रपति का पद अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अब हम पढ़ते हैं सबसे पहले योग्यता के विषय में तो <clears throat> जब हम योग्यता की बात करते हैं तो सबसे पहले इसमें आता है कि वह भारत का भारत का नागरिक होना चाहिए, वह भारत का नागरिक होना चाहिए। देखिए, कई बार क्या होता है, भारतीय राज्य व्यवस्था की जो भाषा है वह भाषा हमें उलझा देती है। वह भारत का नागरिक, वह भारत से बाहर का नागरिक नहीं होना चाहिए, इस टाइप की भाषा मान्य नहीं है। सिर्फ एक ही भाषा है, वह भारत का नागरिक होना चाहिए। और उसकी दूसरी योग्यता की जब हम बात करते हैं तो उसकी कम से कम उम्र होती है पैंतीस वर्ष। उपराष्ट्रपति के पद के लिए जो उम्मीदवार चुनाव लड़ रहा है उसकी उस समय मिनिमम एज पैंतीस साल होनी चाहिए। पॉइंट नंबर तीसरा, वह राज्यसभा का सदस्य बनने की योग्यता रखता हो, होना नहीं चाहिए सदस्य, योग्यता रखता हो। साथ ही किसी भी राज्य विधानमंडल के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होना चाहिए। और इसके अलावा हम बात करें वह पागल या दिवालिया नहीं होना चाहिए, तो ऐसे कोई महत्वपूर्ण बिंदु इसमें लागू नहीं होते। हालांकि बहुत सारे बुक्स में दिया हुआ है कि वह पागल या दिवालिया नहीं होना चाहिए, तो मेरी नज़र में इस प्रकार की बात लिखना उपराष्ट्रपति की योग्यता में उचित नहीं होगा, क्योंकि इस टाइप का व्यक्ति पहली बात तो यह है कि खड़ा ही नहीं होता है, तो इसलिए हम क्यों लिखें। और बाकी योग्यता की बात करें तो बाकी योग्यता जैसा कि संसद निर्धारित करें। अब हम निर्वाचक मंडल की बात करते हैं। संविधान का अनुच्छेद, संविधान का अनुच्छेद छियासठ यह स्पष्ट करता है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार होगा। ये पूरी बात अनुच्छेद छियासठ में दी गई है। राष्ट्रपति के अनुपात का जब हम चुनाव करते हैं तो इसमें एक निर्वाचक मंडल बनता है, जैसा कि राष्ट्रपति की इलेक्शन में बनता है निर्वाचक मंडल यानी इलेक्टोरेट कॉलेज। और इसमें कौन-कौन सदस्य भाग लेते हैं? सभी एमपीज भाग लेते हैं इसमें। सभी एमपीज यानी लोकसभा और राज्यसभा दोनों ही सदनों के सदस्य समान रूप से इसमें भाग लेते हैं। और साथ ही साथ इसमें एक और महत्वपूर्ण बात वो है नॉमिनेटेड मेंबर्स, अर्थात राष्ट्रपति द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा नॉमिनेट किए गए जो मेंबर्स हैं वो भी इसमें भाग लेते हैं। राष्ट्रपति के चुनाव में नॉमिनेटेड मेंबर्स भाग नहीं लेते, जबकि उपराष्ट्रपति के चुनाव में ये नॉमिनेटेड मेंबर्स भाग लेते हैं। आपको पता होगा यहाँ पे लोकसभा में राष्ट्रपति दो एंग्लो इंडियन को नॉमिनेट करता है और राज्यसभा में वह बारह सदस्यों को, जो कि साहित्य, कला, विज्ञान, साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा के क्षेत्रों में महारत होते हैं, ऐसे बारह सदस्यों को वह राज्यसभा में नियुक्त करता है राष्ट्रपति। ये नॉमिनेटेड मेंबर राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं ले सकते, लेकिन उपराष्ट्रपति के चुनाव में ये भाग लेते हैं। अब यहाँ पे एक बात और याद रखनी है आपको कि उपराष्ट्रपति के चुनाव में राज्य विधानसभा के सदस्य भाग नहीं लेते हैं। ये कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, बहुत बारीक बातें हैं जो आपकी परीक्षाओं में अक्सर पूछी जाती है, इसलिए बारीकी से आपको याद रखनी है। निर्वाचक मंडल के बाद में निर्वाचन विधि की जब हम बात करते हैं तो इनका चुनाव उसी विधि से होता है जिस विधि से राष्ट्रपति को होता है। एकल संक्रमणीय आनुपातिक प्रतिनिधित्व गुप्त मतदान पद्धति। ये पद्धति जो है, यही इसी पद्धति से राष्ट्रपति का चुनाव होता है और इसी पद्धति से उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है। इसमें गुप्त शब्द को आपको विशेष की याद रखना है, क्योंकि राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं उनका चुनाव गुप्त नहीं खुले में होता है। उनके यूज होता है एकल संक्रमणीय आनुपातिक प्रतिनिधित्व खुला मतदान प्रणाली। इस खुले मतदान प्रणाली से राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव होता है, लेकिन राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति गुप्त मतदान पद्धति यूज में ले जाते हैं। अब यहाँ पे कौन सी बातें लागू नहीं होती है वो आपको याद रखनी है। देखिए, एक तो उपराष्ट्रपति के चुनाव में जो मतों का मूल्य है वो नहीं निकाला जाता, मूल्य नहीं निकाला जाता। आपको याद होगा राष्ट्रपति के चुनाव में जो वोटर्स होते हैं उनके वोट की वैल्यू निकाली जाती है, लेकिन उपराष्ट्रपति के चुनाव में ऐसा नहीं है। अब अगली जब हम बात करते हैं शपथ की, हम अगली बात करते हैं शपथ की, जिनका कि अनुच्छेद अनुच्छेद 69 में दिया हुआ है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल, इनकी शपथ के विषय में भारतीय संविधान की अनुसूची तीन में कुछ नहीं लिखा हुआ है, ये आपको याद रखना है। और उपराष्ट्रपति की शपथ के विषय में आपको पूरी जानकारी अनुच्छेद 69 में मिलेगी। उपराष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है तो ये आपको याद रखना है, राष्ट्रपति या राष्ट्रपति द्वारा नॉमिनेट व्यक्ति उनको शपथ दिलाता है। राष्ट्रपति शपथ किस बात की लेते हैं? राष्ट्रपति संविधान के प्रति निष्ठा की शपथ लेते हैं। ये कुछ बातें हैं जो आपको याद रखनी है। अब नेक्स्ट हम बढ़ते हैं कार्यकाल। कार्यकाल जिसके बारे में हम अनुच्छेद 67 में पढ़ते हैं, कार्यकाल या पदावधि, ठीक है, ये अनुच्छेद है 67, ठीक है। कार्यकाल राष्ट्रपति अपनी शपथ के दिन से लेकर पाँच साल तक अपने पद पे रहता है। उसके अलावा उपराष्ट्रपति चाहे तो उससे पहले त्यागपत्र दे सकता है या संविधान के अनुकूल या संविधान के अनुसार कार्य न करने पर उसे पद से हटाया जा सकता है, जिसे महाभियोग या इम्पीचमेंट कहते हैं। अब उपराष्ट्रपति को जब विरुद्ध को हटाने की जो प्रोसेस स्टार्ट होती है वो भी आपको थोड़ा याद रखनी है। आपके बात एक और मैं बताना चाहता हूँ कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 64 है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 64 है जो ये बात कहता है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। ये इस अनुच्छेद में वर्णित किया गया है, क्योंकि आपकी रीट परीक्षा में ये प्रश्न आ चुका है कि राज्यसभा का सभापति कौन होता है। अन्य अनुच्छेद, अन्य ऑप्शन के साथ साथ उसमें ऑप्शन दिया हुआ था उपराष्ट्रपति। बहुत सिंपल प्रश्न है, ऐसे ही प्रश्न <clears throat> आपकी रीट की परीक्षा में अक्सर पूछे जाते हैं। तो आपको आर्टिकल भी इसमें साथ में याद रखना है, क्योंकि आर्टिकल भी पूछा जा सकता है। उसका जो टेन्योर है वो है पाँच वर्ष, शपथ के दिन से लेकर पाँच साल तक रहता है, उससे पहले वह त्यागपत्र दे सकता है। अब मैं बात कर रहा था उसको हटाने की प्रोसेस, तो उसको हटाने की प्रोसेस हमेशा आपको याद रखना है राज्यसभा से ही शुरू होती है। उसको हटाने की प्रोसेस राज्यसभा से ही शुरू होती है। राज्यसभा के दो तिहाई बहुमत से सभी सदस्य एक प्रस्ताव पारित करते हैं, उसके बाद में उसे लोकसभा में भेजा जाता है और लोकसभा में सिर्फ साधारण बहुमत से ही उसको पारित किया जाता है। अब ये प्रश्न भी आपके आईएएस जैसी परीक्षा में आ चुका है कि उपराष्ट्रपति को हटाने की जो पद्धति है वो किस सदन में शुरू की जाती है। हालांकि बहुत ही आसान प्रश्न है और ऐसे प्रश्न बड़ी-बड़ी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, चाहे वो हाई लेवल की है, मीडियम है या छोटी कम कैटेगरी की है, लेकिन ये प्रश्न सारे इक्वल होते हैं। और ये प्रश्न हिंदुस्तान की किसी भी स्टेट की कोई परीक्षा हो या किसी भी टाइप की परीक्षा हो, सब में इक्वल लागू होते हैं। तो इस प्रकार आप समझ गए होंगे कि उनको हटाने की प्रोसेस राज्यसभा से शुरू होती है, दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित करके उसे लोकसभा में भेजा जाता है और लोकसभा में सिर्फ और सिर्फ साधारण बहुमत से इसे पारित किया जाता है। अब हम उनके कार्य की जानकारी ले लेते हैं, उपराष्ट्रपति की क्या काम करता है।
कार्य देखिए, सबसे पहले वह जो आपके राज्यसभा है, राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। तो ऐसी कंडीशन में राज्यसभा के पदेन सभापति होने के कारण राज्यसभा की सभी बैठकों की अध्यक्षता करता है। पहला काम तो उपराष्ट्रपति का ही है, यानी बैठकों की अध्यक्षता। और दूसरा उनका जो काम है वो ये है कि हम जानते हैं कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, फिर भी फिर भी वह एक हेड के रूप में अपनी भूमिका निभाता है। उपराष्ट्रपति क्योंकि राज्यसभा का सदस्य नहीं होता, अतः वह राज्यसभा में मतदान नहीं कर सकता। वह राज्यसभा में मतदान नहीं कर सकता। लेकिन अब आपको जो बात याद रखनी है वो ये है, जब राज्यसभा में बराबर बराबर मत आ जाए तो उस दशा में वह अपने कास्टिंग वोट यानी निर्णायक मत का प्रयोग करता है। ये महत्वपूर्ण कार्य है उपराष्ट्रपति के, आपको याद रखने हैं, क्योंकि कई बार प्रश्न आते हैं आपके प्रतियोगी परीक्षा में, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है या निम्न में से किस कथन को आप उपयुक्त मानते हैं। नहीं है, है, सही है, गलत है, ऐसे बहुत सारे कथन हमारे सामने आते हैं। अब संविधान के अंदर उपराष्ट्रपति से जुड़े कुछ और तथ्य हैं, या फिर हम यूँ कहें कि उपराष्ट्रपति से जुड़े कुछ जनरल नॉलेज के प्रश्न भी बनते हैं। जैसे भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। अब सर्वपल्ली राधाकृष्णन उन्नीस सौ बावन से बासठ तक रहे थे। वो पहले ऐसे उपराष्ट्रपति थे जो लगातार दो लगातार दो बार उपराष्ट्रपति रहे। उनके बाद में वह कौन सा उपराष्ट्रपति था जो लगातार दो बार इस पद पर रहा, तो वो थे मोहम्मद हामिद अंसारी। आपको याद रखना है, मोहम्मद हामिद अंसारी उन्नीस सौ सतानवे से 2002 तक रहे थे। दो बार इस पद पर रहने वाले दो ही उपराष्ट्रपति थे, फर्स्ट डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और दूसरे मोहम्मद हामिद अंसारी। इस पद पे सबसे कम कार्यकाल किसका था? तो ये कुछ ऐसे प्रश्न हैं उपराष्ट्रपति के पद से जुड़े जो अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। सबसे कम कार्यकाल जो था वो था वी वी गिरी. आपको याद होगा वराहगिरी वेंकटगिरी, जिनका कार्यकाल था 13 मई उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर यानी 69 तक वो हमारे देश के वाइस प्रेसिडेंट थे। सबसे कम कार्यकाल पे यही रहे थे। इनके बाद में जो सबसे कम कार्यकाल था वो था <clears throat> आर वेंकटरमण, यानी रामास्वामी वेंकटरमण, जिनका कार्यकाल था अगस्त उन्नीस सौ चौरासी से लेकर जुलाई उन्नीस सौ सतासी तक। दूसरे नंबर पर सबसे कम कार्य कम कार्यकाल इनका था। पद पे रहते हुए मरने वाले भारत के उपराष्ट्रपति कौन थे? आपको याद रखना है, पद पे रहते हुए मरने वाले उपराष्ट्रपति कृष्णकांत थे। भारत की एकमात्र वह कौन महिला थी जिन्होंने उपराष्ट्रपति का चुनाव लड़ा? तो बहुत ही प्रसिद्ध नाम है और भारतीय राजव्यवस्था से जुड़े लगभग सभी विद्यार्थी इस बार उनका नाम भी जानते होंगे। आपको याद नहीं है, नहीं आ रहा है तो मैं बता देता हूँ, लंबे टाइम तक वह राज्यसभा के सभापति भी राज्यसभा की उपसभापति रह चुकी है नजमा हेपतुल्ला। इन्होंने ही उपराष्ट्रपति का चुनाव लड़ा था 2002 में। ये थे कुछ उपराष्ट्रपति से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्य। उम्मीद करता हूँ आपके समझ में आए होंगे। इनसे बहुत सारे प्रश्न आपके लिए बनते हैं और मैं चाहता हूँ कि इनको ऑब्जेक्टिव टाइप के रूप में तैयार करते हुए आप अच्छे तरीके से इनको अपने माइंड में सेट करें तो डेफिनेटली कोई न कोई क्वेश्चन आपके प्रतियोगी परीक्षा में आएंगे। एक बार फिर से दोहराना चाहूँगा, रीट के लिए स्पेशल था ये, लेकिन रीट के साथ साथ भारतवर्ष की जितनी भी अन्य परीक्षाएं होती हैं किसी भी स्टेट की, सभी पर ये वीडियो समान रूप से लागू होता है। अगले एक और महत्वपूर्ण विषय के साथ आपके सामने उपस्थित होऊंगा मैं। तब तक के लिए दे मुझे इजाज़त। Have a good day, have a nice day.